नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities और आपके साथ मैं हूँ वसीम। राजधानी पटना के मौसम की अगर बात करें तो एक बार फिर से मौसम ने करवट ली है और ठंडी ठंडी हवाओं के साथ पानी के छोटे छोटे बूंदे जो हैं वो अब जमी पे गिरने लगे हैं। देखिए, गर्मी से लोग परेशान बेहाल दिख रहे थे और आज जब मौसम ने एक बार फिर से करवट ली है और अगर आपको नज़ारा दिखाए तो किस तरीके से एक खूबसूरत नज़ारा जो है वो देखने के लिए मिल रहा है। मौसम खुशनुमार हो चुका है, काली घटाएं छा चुकी हैं, यानी कि काले बादल जो हैं वो छा चुके हैं और हल्की बूंदाबांदी की शुरुआत हो चुकी है। और जो लोग परेशान और बेहाल दिख रहे थे, जिस तरीके की कड़ाके की गर्मी थी, गर्मी से लोग परेशान थे, बेहाल थे, बेचैन थे और गर्मी से लोगों को राहत मिली है। और आज 24 जून है और 24 जून को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पटना वासियों को एक बड़ी सौगात देने जा रहे हैं। मीठापुर फ्लाईओवर ब्रिज और जिस अटल पथ पर फिलहाल हम मौजूद हैं उसका फेज़ टू और गंगा पथ, ये तीन जो मुख्य सड़कें हैं जिसका आज उद्घाटन होना है। और खुशनुमार दिन में खुशनुमार मौसम जो है वो देखने के लिए मिल रहे हैं। ठंडी ठंडी हवाएं जो हैं वो अभी से चलने लगी हैं और अगर आप देखें तो बूंदाबांदी की भी शुरुआत हो चुकी है। जिस तरीके से इस बूंद की प्रतीक्षा जो है, इंतज़ार जो है वो लगातार राजधानी पटना के लोगों को थी और अब जब बूंदाबांदी की शुरुआत हुई है तो लोगों के चेहरे पर भी खुशी है और अब जो लोग हैं वो अब इन तमाम जो हरे भरे जगह हैं वहाँ आने लगे हैं। देखिए, कुछ बच्चे आपको वहाँ दिख रहे होंगे जो इस मौसम का लुत्फ उठा रहे हैं बेसिकली। और अब क्यों ना उठाएं, जिस तरीके से कड़ाके की गर्मी थी और लोग परेशान और बेहाल दिख रहे थे, उससे ज़रूर राजधानी पटना के लोगों को राहत मिलेगी और एक खूबसूरत नज़ारा जो है वो अटल पथ पर भी देखने के लिए मिलेगा। और अगर हम बात करें तो साब में राजधानी पटना के लोगों को, पटना वासियों को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तरफ से तोहफा जो है वो मिलने जा रहा है। तोहफा भी ऐसा कि लोगों के चेहरे पर मुस्कान और कहीं ना कहीं राहत जरूर देखने के लिए मिलेगी। और यही कारण है कि अब एक बार फिर से भगवान इंद्रदेव जी जो हैं वो प्रसन्न हुए हैं और मौसम ने एक बार फिर से करवट ली है और एक खूबसूरत तस्वीर जो है वो निकलकर सामने आ रही है। मैं और मेरे सहयोगी गुड्डू जो है वो लगातार इन तमाम तस्वीरों को आपके साथ साझा कर रहे हैं और देख सकते हैं किस तरीके से जो लोग हैं वो अब, अब तमाम जगहों पर जो है वो दिखने लगे हैं। जिस तरीके से कड़ाके की गर्मी थी और लोग जो हैं वो लगातार यह कोशिश में रहते थे कि आ, काम जल्द से जल्द निपटारा कर वो घर पहुंचे और ठंडी हवाओं के सामने वो बैठे, मगर अब नेचुरल प्राकृतिक भरा ठंडा हवा जो है वो चलने लगा है और बूंदाबांदी की भी शुरुआत हो चुकी है। खैर, ये बूंदाबांदी कितनी आ, मोटी बूंदों में तब्दील होती है ये देखने वाली बात है और हम तमाम तस्वीरें लगातार अपडेट करते रहेंगे। कैमरा पर्सन गुड्डू के साथ मैं वसीम, Live Cities Patna.